काफी क्लासिकल इसके मेटर कंसोल को रखा गया है राउनेड शेप मेलरार परिफियरी जो है प्रोम फिनिश से दी गई है आपको एक क्रूजर बाइक देख रहे हैं तो आपके लिए बाइक अच्छा ऑप्शन हो सकती है तो हम बजट में आपको अच्छी खासी क्रूजर बा क्रोम फिनिश स स्कसि पर यहां पर आपको अपने पर झाटताय है तो आपको इसको आटेल पर आते हैं इसको आ मश्ना करते हैं और आं करने के लिए इसमें आपको मिल जाता है रोतेटरी किल स्वीच ≘ आप देखें, यह के अपने आपस्छी से आपको और тр स्टार्ट करने के लिए उप्शन मिल जाता है यह था एक्जास्ट साउंड इस पर आप लेग रिच देख लिए आपका जो लेग कंफर्ट है कुछ इस तरह से रहने वाला है स्टेच करके आराम से आप बैठ सकते हैं और राइडर के लिए स्प्लिट में सीट मिल जा रहा है इस सब कुछ आपको यहां पर इसमें फिचर मिलने वाले हैं बात करें इसके फिल्ट है का पेसिटी का तो पंदर लिटर रखा गया है मालेज आपको 35 के आसपास मिल जाएगा और प्राइस रेंज जो है टू लेक्ट 37,000 से टू लेक्स 53,000 के बीच में वेरी करता है इस पर इसका जो फ्रॉंट से लुक है कुछ इस तरह से आपको मिलने वाला है राउंडेड इसमें मिल रहा है आपको हेडलेंब हैलोजन बल्क का इस्तमाल किया गया है यदि आन करते हैं तो कुछ ऐसा इसका आपको लुक देखने के लिए मिलने वाला है और यदि पासिंग लाइ इसके हेड्लम का जो परिफेरी है इसको क्रोम फिनिश के साथ में रखवा गया है त्रैडिशनल लुक इसके हेड्लम में मिंटें रख गया है और यहाँ पर आपस का इसके साइड लिजीटर को भी देख लिजे पुराने स्टाइल और पुराने अपने घासित है पुराने तो यहां पर इसके हैडलेंब के बाद कर लेते हैं इसके मुद्गार का इसका जो फ्रंट मुद्गार कुछ इस तरह से वीजबल होने वाला है प्लेन डिजाइन रखा गया है और मुद्ध इसमें आपको एडिशनल मिल जाता है इसका एक अपना एडवांटेज होता है कभी क यहां होता है यदि आप खड़े से निकल रहे हैं या कुछ ऐसा थोड़ा सा उचा सब्स आपको मिला तो यहां पर सिर्फ आपको इतना ही चेंज करना पूरा आपको मढगार चेंज करने की ज़रूरत नहीं होगी तो यह एक अची बात हो जाती है बात करें इसके और फंट में आपको टेलेस्कोफिक से से रहा है खड़ influen ego से निकालना जो बाइक को है ऊफिक कामफोंटेबल रहने वाला इसिपलlyटी रहने वाली है ब्रेक सडनली अपला ही करेंगे तो भी जो बाइक का बैलेंस मेंटेनर रहने वाला है लेकिम बाइक है तो किसी को यह चाहते हैं उनके लिए बेहतर हो सकती है इसके सेस्पेंशन के बाद हम इसके ब्रेकिंग सिस्टम को देख लेते हैं तो इसमें आगे और पीछे दोनों में डिस्क ब्रेक मिलने वाला है और डूल चैनल एबियस यहां पर मिल जा रहा है जो ब्रेक कलिपर है बीबर का इस्तेम करने वाला है इसके ब्रेकिंग सिस्टम के बाद हम इसके वील को देख लेते हैं तो मल्टी स्पोक्स के साथ में इसका वील का जो डिजाइन है यह काफी खुब सूरत है मुझे बहुत पसंद आया यहां पर आप इस साइड से देख लिए दूसरे साइड से कुछ इस तरह स फ्रूजर मिलने वाला है रेडिय को सेंटीन इंच का मिलने वाला है तो एक अपनाय पहचान होती है अच्छा हो जाता है एक के उजसे और आपको आचा होता है अचा होटा है और आसान हो जाता तोड़ से नेरो डिजाइन रखा जाता है ताकि एर रिजिस्टेंस को भी नुटलाइज कर सके और इसके साथ साथ लेग दीज भी जो है आसान हो जाए इसके फिल्ट है के लेट को देख लिजे पुरूम फिनिश के साथ में आ रहा है तो ब्लैक एंड क्रोम का जो यहां पर क सब्साक्राइज को और लॉग सरण लाउन समय उसको दिया गया है और इसकी चुकॉश धरैंगे कोशिश नहीं की रहा है तो यहां पर आपको स्कुशन के साहते मिलने वाला तो इसके इंजिन का जो वाइबरेशन है वो आपके लेग में ट्रांसफर पम से कम हो इसलिए यहां पर इस सारे प्रोविजन ही मिल जाने वाले है और प्लेन राइडर के लिए भी जो फुट्वेस्ट है एक कुशन के साथ में आ रहा है तो डोनों का एक जो राइड है वो जाते हैं तो पिलेन राइडर के लिए थोड़ा सा अनकॉंफरेबल हो जाता है लेकिन फिर भी आपका जो कंफर्ट है इसके वज़े से आपका बढ़ जाने वाला है बैक पर तो कुछ यहां पर आपको बंदो बस देखने के लिए मिलेगा आ जाते हैं इसके रियर प्रोफ अच्छा रहने वाला है लुक जो है वह पुराना रखा गया है क्रोम फिनिश से इसकी पेरिफेरी है और इसका जो ओवराल अपेरेंस है तो सैसे रहने वाला है साइड इंडिकेटर और रियर रिफिलेक्टर दे रिया गया है और लेप साइड में आप देखें तो यहां प इसमें अभी आइड कर दिया गया है साइड स्टेंड कट आफ सेंसर जो कि अगें यह अपने सिंगल स्टेंड पर गाड़ी खड़ा किया है और जल्दबाजी में लेकर निकलते हैं तो आपकी गाड़ी जो है आगे नहीं बढ़ने वाली है तो इसमें सेटी अन कॉंफर्ट मे 6100 rpm पर और इसका जो पीग टॉक है यह आपको मिलने वाला है 27 Nm का और बात करें हम इसके गेर बॉक्स का तो इसमें आपको 5-speed gearbox मिल रहा है 1st down 4 up तो इसी के साथ इसका dimension भी देख लेते हैं तो इसका जो ground clearance है यह आपको मिलने वाला है 170 mm का और इसका wheelbase रखा गया है 1400 mm और बात करें हम इसके seat height का तो यह रखा गया है 765 mm का 765 mm का जो height है बहुत कम हो जाता है किसी भी height के आदमी के लिए इस बाइक को control करना और चलाना आसान रहने वाला है लेग रिच के concern में तो यह सारा detail था है इसके engine और dimension का अभी मैं आप लोंको इसका मेटर कंसोल दिखा देत गियर shift का और time आप देख सकते हैं और इसके साथ साथ आप इसमें trip का भी information ले सकते हैं और analog में रखा गया है इसके speed को और यहाँ पर आप नीचे icons देख सकते हैं इंडिकेशन आपको मिलने वाला है इंजन चेक लाइट गियर इंडिकेशन और बैटरी और फ्यूल सब कुछ यहाँ पर आपको यह सारे information मिलने वाले हैं इसके मीटर कंसोल में अब इसके मीटर कंसोल के बाद हम बात कर लेते हैं control switches का तो यहाँ पर आपको information का switch मिल रहा है और तीन switch यहाँ पर मिल रहे हैं रोटेटरी मिल रहा है है headlamp के लिए upper and deeper और इसे साथ-साथ passing light का इस्तमाल कर सकते हैं left-right का indicator और यहाँ पर हॉन और राइट साइड में आपको यह दो switch मिल जाता है और इसके rear view mirror को देख लेजिए conventional design में रखा गया है rounded shape है और इसका जो base है यह मिल रहा है आपको black color से तो यह सारा detail था इस बाइक के बारे में price और इसका जो filter and capacity mileage है मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था यह showroom है विले पार्ले में elaborate के पास में contact number address दोनों share हो जाएगा फर्दर आपकी जो भी inquiry है आप call कर सकते हैं मिलते हैं नेक्ट वीडियो में thank you bye bye